वो आधा हिस्सा जिसके बगैर सच पूरा नहीं होता, वो है अर्ध सत्य। आधा हिस्सा जिसके बगैर सच पूरा नहीं होता, वो है अर्ध सत्य। नमस्कार, मैं RanaYashwant India News पर आपका स्वागत करता हूं और आप देख रहे हैं अर्ध सत्य। यह देश पहाड़ के शिकंजे में सुरंग के अंदर फंसे इकतालीस लोगों के लिए सत्रह दिनों तक महायुद्ध लड़ता रहा। यह सिर्फ रेस्क्यू ऑपरेशन नहीं था, अलबत्ता हिंदुस्तान जो दुनिया में अपनी ताकत की मुनादी करता है, उसका एक अलग तरह का इम्तिहान भी था। और इससे बड़ी परीक्षा देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की थी, जिन्होंने मजदूरों को सलामत निकालने के लिए अपने सारे घोड़े खोल रखे थे, सारे साधन संसाधन झोंक रखे थे। आज समूचे रेस्क्यू ऑपरेशन से होकर जब आप गुजरेंगे तो आपको इस बात का अंदाज़ा होगा कि एक सबल, संवेदनशील और समझदार नेतृत्व ऐसे एक नाजुक मौकों पर कैसे खुद को साबित करता है। इसमें कोई दो राय नहीं है कि जितनी भी एजेंसियां, मजदूर, rat miners, doctors, medical staff वगैरह वगैरह, तमाम तरह के लोग जो दिन रात लगे रहे, कामयाबी वही लेकर के आए। मगर प्रधानमंत्री ने खुद इस अभियान पर नज़र रख करके अपने प्रतिनिधियों को वहां लगा करके उत्तराखंड के मुख्यमंत्री को ज़रूरी निर्देश दे दे करके यह जता दिया था कि फंसे हुए नागरिक देश के लिए ज़रूरी हैं और उनकी सकुशल वापसी हर कीमत पर करनी है। इससे मौके पर पहाड़ से लड़ रहे लोगों ने कोई कोर कसर बाकी नहीं छोड़ी और नतीजा ये रहा कि इकतालीस लोगों की उस भयानक सुरंग से सकुशल वापसी हो सकी। आज टनल ऑपरेशन के जितने अहम पहलू हैं उनको देखेंगे, समझेंगे और फिर उनको आपस में जोड़ करके ये जानने की कोशिश करेंगे कि पूरी तस्वीर क्या बनती है, ताकि आपको ये अंदाज़ा हो सके कि देश का नेतृत्व ऐसे मौकों पर कितना महत्वपूर्ण होता है। जब ये मजदूर सत्रहवें दिन बाहर आए और ये पता चला कि अंदर खाना पीना जा रहा था, इसलिए वे सभी ठीक ठाक हैं, सेहत ठीक है, दुरुस्त हैं वे, तब प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने उनसे बात की, उनकी खैरियत पूछी और उनके हिम्मत हौसले की दाद दी।
मैं सभी आपके आपके और आपके सभी साथियों को बधाई देता हूँ। एक सुखरूप हम इतने संकट के बाद भी निकल पाए और मेरे लिए तो बहुत ही खुशी की बात है। मैं शब्दों में वर्णन भी नहीं कर सकता हूँ, वरना कुछ भी बुरा हो जाता तो शायद मन को इतनी कैसे संभाल पाते कहना कठिन था। तो ये केदारनाथ बाबा की, बद्रीनाथ भगवान की कृपा रही कि हम सब सकुशल आप लोग आए हैं और 16-17 दिन समय कम नहीं होता है। आप लोगों ने बहुत बड़ी हिम्मत दिखाई, बहुत बड़ी हिम्मत दिखाई और एक दूसरे का हौसला बनाए रखा, ये सबसे बड़ी बात है। क्योंकि ऐसे समय यानी रेलवे के डिब्बे में भी साथ साथ चलते हैं तो कभी न कभी तो तू तू मैं मैं हो जाती है, लेकिन उसके बावजूद भी आपने सारा धैर्य रखा। मैं लगातार जानकारियाँ लेते रहता था, मुख्यमंत्री जी से भी लगातार संपर्क में रहता था, मेरे पीएमओ के भी अफसर वहाँ आकर के बैठे थे, तो जानकारियाँ रहती थी, लेकिन चिंता तो कम होती नहीं है, जानकारियों से तो समाधान तो होता नहीं है। लेकिन मैं सचमुच में आपके माध्यम से वहाँ जितने भी हमारे श्रमिक साथी निकल करके आए हैं, सबको और उनके परिवार का पुण्य भी काम आया है, ताकि इस संकट की घड़ी से बाहर निकल करके आए हैं। आप कुछ करना चाहेंगे?
जी सर, मैं कुछ कहना चाहूँगा सर।
हाँ बताइए।
मैं कह रहा हूँ कि सर हम लोग आज का दिन लेके सर 18 दिन तक tunnel में हम लोग सब फंसा था सर, लेकिन हम लोग को एक दिन भी कुछ ऐसा एहसास नहीं हुआ कि हम लोग को कुछ ऐसी कमजोरी हो रही है या कुछ ऐसा घबराहट हो रहा है, ऐसा कुछ नहीं हुआ। क्योंकि सर हम लोग 41 मेंबर्स थे सर और सब अदर अदर स्टेट थे सर, लेकिन ऐसी कोई बात नहीं, हम लोग सब भाई के जैसा रहते थे सर। किसी को भी कुछ हो तो हम लोग एक साथ रहते थे, कुछ भी प्रॉब्लम होने से कोई दिक्कत नहीं था। खाना आता था, खाना भी सब मिलजुल के बांट के सब एक जगह भी हम लोग खाते थे सर। और रात में खाना खाने के बाद भी जितने भी हमारे आदमी थे सबको मैं बोलता था कि चलो एक बार टहलते हैं, मतलब tunnel का जो हमारा लेंथ है सर ढाई मीटर हो गया सर, ठीक है, वो इसका वेट ढाई मीटर, ढाई किलोमीटर हो गया सर, उसमें हम लोग टहलते थे सर। और मॉर्निंग का जब समय होता था तो हम अपने बंधुओं से बोलते थे कि देखिए हम लोग खा रहे हैं पी रहे हैं और तो हम लोग को कुछ काम है नहीं अंदर में, तो थोड़ा योगा वगैरह ये सब मॉर्निंग वॉक थोड़ा करते हैं अंदर ही में, बाहर में तो जाने का कोई ऐसा है चीज है नहीं, तो अंदर में हम लोग अपना घूमते टहलते थे।
आप समझिए कि ढाई किलोमीटर के दायरे में सुरंग दोनों तरफ से धंस गई है, इकतालीस लोग फंसे हुए हैं और वो कह रहे हैं कि रात में खाना पीना खाने के बाद हम लोग वॉक पे जाते थे, टहलने चले जाते थे और सुबह योगा प्राणायाम वगैरह करते थे। एक निश्चिंता थी कि हमारा देश बाहर है, 140 करोड़ का मजबूत हिंदुस्तान बाहर खड़ा है, हर कीमत पर हम तक पहुंचेगा, रास्ता निकालेगा, चाहे मुश्किलें जितनी भी आएँ।
इसलिए हमारी ज़िंदगी पर संकट अभी है, लेकिन हम फिर बाहर निकल करके अपने घर परिवार के साथ मिलेंगे। यह उम्मीद सिर्फ इसलिए है कि एक मजबूत देश, एक मजबूत समाज, ऐसे लोगों का मुल्क जो ऐसे मुश्किल वक्त में, संकट की घड़ी में एक मुश्त, एक साथ, एकजुट खड़ा होता है और दुनिया को अपनी मिसाल बताता है। अब आप हालात समझिए। साढ़े चार किलोमीटर लंबी सुरंग उत्तराखंड के uttarkashi में पहाड़ के अंदर से बनाई जा रही थी। इसके बनने से गंगोत्री यमुनोत्री के बीच 26 किलोमीटर की दूरी कम हो जाएगी और 45 मिनट का सफर भी कम होगा, यानी कि 45 मिनट बचेंगे। चार धाम के लिए बन रही ऑल वेदर रोड में यह सुरंग सबसे चुनौतीपूर्ण काम थी और उसने समूचे देश को ही चुनौती दे दी। उस सुरंग में काम कर रहे मजदूर मौत के सामने आ गए और बचने का रास्ता बंद हो गया। दिन दिवाली का था, देश रोशन था, उल्लास और उमंग से भरा हुआ, और उसी रोज सुरंग के अंधेरों में चारों तरफ मंडराती मौत के बीच 41 मजदूरों के फंसे होने की खबर आई। दोनों तरफ से सुरंग धंस गई और बीच में दो ढाई किलोमीटर का जो फासला हिस्सा था उसके भी भीतर मजदूर थे। भारत को उनको बचाने के लिए महाभारत लड़ना पड़ा। 17 दिन और लगभग 400 घंटे का महायुद्ध। आखिरकार 28 नवंबर रात 8 बजे के आसपास पहला मजदूर निकला और फिर अगले 35-40 मिनट में सारे के सारे 41 मजदूर सलामत निकाल लिए गए। अब आप समझ सकते हैं कि जिन लोगों ने अंधेरी सुरंग में 17 दिन काटे हों, बचेंगे या नहीं इसका कोई अता पता ना हो, वे जब फिर दुनिया को देखे होंगे, अपनों को देखा होगा, तो उनको कैसा महसूस हुआ होगा। हम आप समझ तो सकते हैं, मगर जिसने भोगा है बता वही सकता है। इसलिए सुनिए आप मजदूरों को।
को स्टेटमेंट भी लिया गया है, तो वो बात सुन के मेरे दिल में ऐसा आनंदित तो लगा है, मतलब बोल नहीं सकता है। तो इसलिए मैं इतना धन्यवाद देना चाहता हूँ भारत सरकार और हमारा असम सरकार यानी बीटीसी सरकार से।
हम दिवाली आज मनाए हैं, मुँह मीठा कराए हैं सबको लोग, भैया लोगों के यहाँ गरमा मिठाई बांटे प्रसाद, बहुत खुशी। हमारा एक ही लड़का रहा है, वो भी सत्रह दिन हो गए वहाँ tunnel में फंसे फंसे, तो कैसे दिन गुजारे नहीं तो भगवान ही जानती। आज हमको बहुत खुशी मिली। आज सरकार के यहाँ अपने सरकार उत्तराखंड सरकार बहुत धन्यवाद हम बोली थी, जो गरीब के यहाँ बच्चे सुरक्षित निकाल लेनी है, बहुत धन्यवाद। हम तो कहे भगवान नीक रहे।
ये घर वालों के जज्बात हैं। अब आप सोचिए कि जो लोग अंदर थे उनको घर वाले बाहर, इधर जो जिंदा है वे सुरंग में बंद अपने भाई या बेटे या फिर किसी अपने के लिए बेचैन है। उम्मीदों के बनने और टूटने का अजीब सा खेल चल रहा था। मानो एक तरफ देश था और दूसरी तरफ पहाड़। एनडीआरएफ, एसडीआरएफ, एनएचआईडीसीएल और इसके अलावा थल सेना, वायुसेना, रैट माइनस और पता नहीं कितने लोग लगे हुए थे, लगभग 2000। दिल्ली से लेकर के देहरादून तक पूरी सरकार एक पैर पर खड़ी थी। 24/7 काम चल रहा था। मशीनों के साथ इंसानी हौसलों ने मोर्चा संभाले रखा था। मशीनें फेल हुई, ब्लेड सुरंग के मलबे में फंसी, टूटी, वर्टिकल ड्रिलिंग का प्लेटफॉर्म धंसा, डगमगाया, लेकिन इंसानी हौसले कभी पस्त नहीं हुए। उन्होंने हथियार नहीं डाले। 400 घंटे के उस अनथक युद्ध में जब बाहर से खुदाई कर रहे इंसान ने आखिरी पत्थर हटा करके अंदर इंसान को देखा तो मानो हिंदुस्तान झूम गया। तालियां बजने लगी, आतिशबाजी होने लगी, लड्डू खिलाए जाने लगी और 140 करोड़ के हिंदुस्तान ने अपने पराक्रम और अपनी दुआओं पर बहुत यकीन किया, वो उन पर निसार हुआ।
अंदर घुस के लेट के जैसे हम लोग, जैसे हम लोग का प्रोसेस है, हम इस चीज को बोलेंगे चूहा बोर तो एक नहीं बोलते हैं, जिसमें चूहा जिस, जिस तरीके से मिट्टी पीछे फेंकता है फिर आगे बढ़ता है, उसी हिसाब से सर हम काम करते हैं। आगे से मिट्टी काटते पीछे, अ, मिट्टी फेंकते हैं और इसी तरीके से आगे बढ़ते जाते हैं सर। रिएक्शन बड़ा भावुक रिएक्शन था। जब हमने उनको देखा और उन्होंने हमको देखा तो एक तरीके से ये मानिए कि जैसे एक प्यासा होता है ना सर, जब रेगिस्तान में पानी मिल जाता है सर, वो उनके लिए था और वो हमारे लिए था। हमने अपना, हम इस वजह से सर हमने जो कमिटमेंट किया और जो हमें जिस मकसद से आए वो मकसद हमारा पूरा हुआ हमारी लाइफ का। और उन्हें मकसद इस चीज़ का जो आज छोड़ चुके थे कि भाई हम आज निकले कल निकले या निकल भी पाएंगे नहीं निकल पाएंगे, वे फ्री बिना खरोच के वहां से, अ, आराम से मतलब निकल गए।
तो हाँ खुशी मनाए हन, मने दीपावली फिर से मनाए हन, मने दीपक उपक मने जला है और गोला वोला दगा है। हाँ धन्यवाद उनको बहुत सहायता किहिन है, बहुत ऊंचा रातों दिन मने उन्हों सभे मने वह पर मने लाग रही है। बहुत बहुत धन्यवाद।
दीपावली संझा के दाग दिन दिया सब दागेन गोला तमाशा सब हुआ, सब खुशी खुशी सब सभी गांव भर के लड़के आए गए सब दागई भैया हमार लाए गोला, सब चीज सब बढ़िया से खूब खुशी से दिल खूब मनाए हन संझे के निकल गए कह के।
उनको तो अपनी तरफ से धन्यवाद कहेंगे सरकार सभी सब मतलब जितने वो कर्मचारी वहाँ पे काम कर रहे थे उनको हमारी तरफ से बहुत ढेर सारे।
अभी कितनी खुशी है पूरे गांव में, कितनी खुशी है?
हम हाँ, हमारा बहुत खुश हैं हम सभी, पूरे गांव पूरे मोहल्ले में शाम को जब जब बाहर वो निकले इतने खुशी थे कि हम क्या कहें, पूरे मोहल्ले में खुशी के मारे झूम रहे थे।
इंसान इंसान की सलामती के लिए कितनी शिद्दत से चाहता है, यह तब और मजबूत होता है जब वो कोई हमारा हो। ये सरहद जो दौड़ती है हिंदुस्तान के चारों तरफ, उसके भीतर जो लोग रहते हैं उनका अपना एक रिश्ता है, हम हिंदुस्तानी हैं। और वो जो रैट माइनस जा रहे थे लगातार मलबा काटते हुए मजदूरों की तरफ, और मजदूर टकटकी लगाए देखे हुए थे, देख रहे थे कि ये मलबा हट जाए और उधर से रोशनी आए, लोग आए ताकि हम उधर जाएं। और जब रैट माइनस ने मजदूरों को देखा और बीच का मलबा हटा, तो इधर और इधर दोनों तरफ एक भावुक पल था। और प्रधानमंत्री ने भी कहा कि वो पल जो था बहुत भावुक था। सत्रह दिनों की लड़ाई, सारा हिंदुस्तान खड़ा था और वो लड़ाई आखिरकार जीती गई, सभी के सभी सलामत रहे। यह सत्रह दिन जो गुजरे, पूरा हिंदुस्तान सोते जागते इस बात की खबर लेता रहा कि सिलक्यारा सुरंग में कितना काम आगे बढ़ा, मजदूरों के कब तक निकलने की उम्मीद है। मीडिया मौके से पूरा ऑपरेशन दिखाता रहा और इस दौरान हिंदुस्तान अपनी पहचान का नैरेटिव दुनिया के सामने खड़ा करता रहा कि ये हिंदुस्तान है, इसकी असली तासीर यही है, इसकी असली तस्वीर यही है, हमको देखो, पहचानो, हमारी ताकत जानो। यह वह देश है जो मुश्किल और चुनौती के समय एक साथ खड़ा हो जाता है, एकजुट, पूरी ताकत से लड़ता है महायोद्धा की तरह। यह देश एक लय, एक मन, एक संकल्प, एक दुआ और एक सदा से भर जाता है। ये हिंदुस्तान है जिसके अंदर कई टकराव और मतभेद हो सकते हैं, लेकिन देश और देशवासियों की खातिर सारे दायरे मिट जाते हैं, सारी बंदिशें टूटती हैं, सारी लकीरें मिटती, मिटती हैं। यह फिर दुनिया ने देखा। सुरंग ऑपरेशन हिंदुस्तान की हैसियत और उसकी काबिलियत की भी आजमाइश थी। दुनिया वालों की इस बात पर नज़र थी कि जो देश अपने लगातार आगे बढ़ने पर इतना गुमान करता है, वह पहाड़ के अंदर पहाड़ जैसे चैलेंज से कैसे निपटता है, देखा जाए। मगर इस देश ने साबित किया, दुनिया को दिखाया, बताया कि हिंदुस्तान है। और जब मैं यह बात कह रहा हूं तो जाहिर है इसका एक सिरा देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी तक जाता है। कारण यह है कि उनकी साख पर भी एक सवाल की तरह था यह अभियान। इस ऑपरेशन में रत्ती भर भी नुकसान हो जाता या कुछ ऐसा वैसा हो जाता तो देश का विपक्ष नरेंद्र मोदी को कटघरे में खड़ा कर चौतरफा हमला बोल देता। वैसे वो अब भी छोड़ नहीं रहा है, मगर विपक्ष के नेता क्या कह रहे हैं यह सुनाने बताने से पहले नरेंद्र मोदी सुरंग में फंसे मजदूरों को सुरक्षित निकालने के लिए खुद किस तरीके से पूरे ऑपरेशन से जुड़े हुए थे, यह आपको बताना चाहता हूं।
प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी तक हर अपडेट पहुंचता रहे, इसके लिए उनके चार मेजर सोर्स एक्टिव थे, जिनके जरिए उन तक सिलक्यारा की हर सूचना पहुंच रही थी। पहला सोर्स थे उत्तराखंड के मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी, क्योंकि उनका राज्य था और राज्य सरकार उनकी, पुलिस उनकी, व्यवस्था उनकी, जमीन उनकी, जो लगातार प्रधानमंत्री मोदी के संपर्क में बने रहे। उन्होंने कई बार मीडिया से बातचीत के दौरान यह बताया कि प्रधानमंत्री बार-बार संपर्क करते हैं और इस बात की ताकीद करते हैं कि वहां सब कुछ दुरुस्त रहना चाहिए, मजदूरों को सुरक्षित बाहर निकाला जाए, इस बात की गारंटी रखनी चाहिए। अपने चुनावी दौरों के बीच भी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी उनसे फोन पर बात करते रहे, मजदूरों का हाल चाल लेते रहे। दूसरे शख्स थे जो वहां भी मोर्चा संभाले बैठे थे, वो थे केंद्रीय मंत्री वी के सिंह। वहां एजेंसियों के बीच तालमेल बना रहे, जरूरी साधन संसाधन जब भी लगे कि उनकी आवश्यकता है तो उनका बंदोबस्त तुरंत किया जा सके, यह इंश्योर करने के लिए वे वहां थे। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के जो तीसरे अहम सोर्स थे वो थे भास्कर खुलवे। भास्कर खुलवे पीएमओ में पूर्व सलाहकार की भूमिका निभा चुके हैं। इस वक्त उत्तराखंड सरकार के ओएसडी के पद पर काम कर रहे हैं। वो लगातार मौके पर बने रहे और प्रधानमंत्री को ये बताते रहे कि रेस्क्यू ऑपरेशन कहां तक पहुंचा है या फिर कहां-कहां दिक्कतें आ रही हैं। और चौथा जरिया थे नीरज खैरवाल, जो 2007 बैच के आईएएस अधिकारी हैं और उन्हें धामी सरकार ने नोडल अधिकारी बनाया था। नीरज खैरवाल आधिकारिक रूप से पीएम और सीएम के बीच कड़ी का काम कर रहे थे, सूचना पहुंचा रहे थे।
सबसे मिला है, सबके हालचाल लिए, सभी लोग स्वस्थ हैं, सभी प्रसन्न हैं, उनके पारिवारिक जन भी सभी प्रसन्न हैं और सभी सभी का धन्यवाद कर रहे हैं। राज्य सरकार का भी, हमारे प्रधानमंत्री जी का भी कि उन्होंने विशेष चिंता करते हुए एक माता पिता की तरह, जैसे माता पिता अपने बच्चे की चिंता करते हैं, उस प्रकार की उन्होंने चिंता की है। आज हम सौभाग्यशाली हैं कि हमको नरेंद्र मोदी जी जैसा नेतृत्व मिला है, जिनके नेतृत्व में हर एक देशवासी सुरक्षित है। पूरे देश ने देखा कि जो हमारे मजदूर भाई टनल के अंदर थे, तो जो सबसे अच्छे प्रयास दुनिया के हो सकते हैं वो इस रेस्क्यू अभियान में हुए हैं।
प्रधानमंत्री मोदी लगातार जो है जिस तरह से नेतृत्व कर रहे थे, चुनावी रैलियों के बीच में लगातार जानकारी लेना, आप लोग इससे नहीं लगा कि मुखिया जब इस तरह से मुस्तैद है तो फिर तो।
तभी तो सब लोग डटे रहे। तभी जो लोग काम करते थे पूरी रात काम करते थे, दिन काम करते थे। एक तो एक हमारी समस्या थी कैसे इसको रेस्ट दिया जाए। वो कहता मुझे रेस्ट नहीं चाहिए, मेरे भाई दूसरी तरफ हैं, मेरे को पहुंचना है वहां तक। ये हमारे लिए ये भी एक चुनौती थी कि कैसे उनको रेस्ट दिया जाए, कैसे हम उनको आगे लेकर चलें। तो मैं ये कहूँगा कि एक जो लक्ष्य था उसकी प्राप्ति के लिए जो भी हमें चाहिए वो मिलता रहा हमें, कोई हमें परेशानी नहीं हुई। और इसलिए मैंने आपको कहा अगर श्रेय जाना है तो परिवार के मुखिया को श्रेय है। उनका हाथ था सबके ऊपर, नीचे से लेके ऊपर तक, उसका फर्क पड़ता है। और नए भारत की यही पहचान है। परिवार अगर इकट्ठा होता है तो चार कदम आगे बढ़ता है, और जहां परिवार के अंदर टूट फूट होती है परिवार पीछे आ जाता है।
ये स्थिति जो थी वीके सिंह बता रहे थे, वो सरकार के मुस्तैदी का प्रमाण है। इन लोगों के अलावा जिन चार का मैंने जिक्र किया, सत्रह दिनों तक प्रधानमंत्री कार्यालय का विशेष ध्यान सिलक्यारा पर बना रहा। पीएमओ की टीम मौके पर मौजूद रही, रेस्क्यू की रणनीति पर काम करती रही, या जो टीमें वहां काम कर रही थीं उनके बीच तालमेल बना रहे, यह भी वो देख रही थी। पीएम के प्रधान सचिव पीके मिश्रा खुद सिलक्यारा पहुंचे हुए थे। वहां पहुंचकर हर कामकाज का जायजा लिया, रेस्क्यू का काम कैसा चल रहा है, सुरंग के अंदर मजदूरों तक किस तरह से सुविधा पहुंच रही है, यहां तक कि बाहर रेस्क्यू टीम जो है उसको कोई दिक्कत तो नहीं है, रेस्क्यू के काम में कोई कमी तो नहीं रह गई है। पीके मिश्रा ने मौके पर पहुंचकर काम को जांचा, परखा, हर अपडेट पीएम तक पहुंचाया। आपको यह बात साफ समझ आ रही होगी कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का सिलक्यारा पर फोकस बना रहा तमाम व्यस्तताओं के बावजूद, और यही वजह है कि जब मजदूर सत्रह दिनों के बाद बाहर निकले और प्रधानमंत्री ने उनसे बात की तो उन खुशकिस्मत लोगों ने पीएम से जो कुछ भी कहा यह आपको सुनना चाहिए।
माननीय मुख्यमंत्री धामी साहब हमसे बराबर कांटेक्ट करते थे सर, उनका भी बहुत बहुत शुक्रिया अदा करेंगे सर। वो हम लोग का बराबर हाल चाल लेते थे सर, फोन करते थे। और आज भी जब हम लोग टनल से बाहर निकले तो धामी साहब ने हम लोग को गले लगाया और बीके साहब भी थे सर, उन, उन्होंने भी हम लोग को तहे दिल से शुक्रिया अदा किया और हम लोग को गले, गले लगाया सर।
हाँ, इस बार तो वीके सिंह भी पूरा समय वहां रहे और वे भी बिल्कुल डिसिप्लिन, जैसे प-, प-, उनकी जो सोल्जर वाली ट्रेनिंग है ना, वो पूरी ट्रेनिंग इस बार उन्होंने दिखाई।
जी सर, जी सर।
लेकिन मैंने, मैंने सुना कि आप में से कोई योगा भी जानता था, सब योगा वगैरह भी करते थे।
जी सर, वही मॉर्निंग में सर योगा वगैरह सिखा, सिखाता था सर हम लोग का करना। अंदर में तो कुछ खाने पीने के अलावा और तो कुछ काम है नहीं सर, तो मॉर्निंग में हम लोग मॉर्निंग वॉक, वॉक करते थे और योगा कुछ करते थे कि आदमी का सेहत बना, बना रहे।
जी। आपके साथ और कौन है जो बात करेंगे?
मेरे साथ है sir Gabbar Singh Negi sir, tunnel foreman है सर, उनसे बात।
हाँ, गब्बर सिंह नमस्ते।
सर जय हिंद, राम राम, नमस्कार सर।
नमस्कार नमस्कार गब्बर सिंह, जय हिंद। देखो गब्बर सिंह, मैं मैं तुम्हें तो विशेष रूप से बधाई देता हूँ, क्योंकि मुझे डेली रिपोर्ट हमारे मुख्यमंत्री जी बताते थे कि आप दोनों ने जो लीडरशिप दी और जो टीम स्पिरिट दिखाया, मुझे तो लगता है शायद कभी किसी यूनिवर्सिटी को एक केस स्टडी तैयार करना पड़ेगा कि गब्बर सिंह नेगी गांव का व्यक्ति, उसमें वो कौन सी लीडरशिप क्वालिटी है कि इसे संकट के समय में भी अपनी पूरी टीम को संभाला। और आप तो लोकल होने के कारण आप बहुत आसानी से चीज़ें समझा भी पा रहे थे। तो मैं आपकी तरफ से सुनना चाहूँगा गब्बर।
बहुत बहुत धन्यवाद सर, थैंक यू सर आप लोगों का। सर ये सब आप लोगों का आशीर्वाद था सर, आप लोगों ने हमारा हौसला बढ़ाया सर। हमारे माननीय मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी साहब हमसे बार बार बात करते थे सर। वो।
इसमें कोई दो राय नहीं कि केंद्र सरकार के मुखिया प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और उत्तराखंड सरकार के प्रमुख वहां के जो मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी हैं, इन दोनों की सक्रियता मुस्तैदी के कारण उस अभियान को तेजी से बढ़ाने और कामयाब करने में बड़ी भूमिका रही। इतने बड़े मिशन की कामयाबी बिलाशक इस बात पर बहुत हद तक निर्भर करती है कि देश का नेतृत्व उसको कितनी गंभीरता से ले रहा है और उसका खुद का इन्वॉल्वमेंट कितना है। इतना कुछ बताने के पीछे सिर्फ एक ही मकसद रहा कि अगर प्रधानमंत्री पूरी शिद्दत से uttarkashi में फंसे मजदूरों को सुरक्षित बाहर निकालने के संकल्प के साथ हर साधन संसाधन झोंके हुए नहीं होते तो मामला थोड़ा खिंच जाता, इसलिए इसकी दाद उनको जानी चाहिए। दूसरी तरफ विपक्ष है जो कई तरह के सवाल खड़ा कर रहा है। मसलन वहां उस तरह की सुरंग बनानी ही नहीं चाहिए थी। सुरंग में जब काम चल रहा था तो ऐसे किसी भी हादसे से मजदूरों को बचाने के लिए एक सेफ्टी लाइन होनी चाहिए थी जो नहीं थी, क्यों नहीं थी? और कई तरह के और भी मीम्स हैं जिनको देख करके आपको सिर्फ यही लगेगा कि ये सब कुछ बदमगजी और बदनीयती से किया गया है, इसके इतर कुछ है ही नहीं। ये एक बड़ा मसला है जिस पर गंभीरता से सोचा जाना चाहिए हर आम आदमी को। अभी तक मैंने उन लोगों के बारे में नहीं बताया जो इस महायुद्ध के सबसे बड़े लड़ैया थे। वे हैं रैट माइनस। दिवाली के दिन 12 नवंबर को जब मजदूर मलबा गिरने से सुरंग में फंस गए, तभी से तमाम एजेंसियां, सरकारें एक्शन में आ गईं। एनडीआरएफ, एसडीआरएफ, बीआरओ, आईटीबीपी, ये तमाम रेस्क्यू ऑपरेशन में लग गए। अमेरिकी auger machine, electric jack, vertical drilling जैसे तमाम तरीके आजमाए गए। सबने अपने अपने हिस्से का काम उम्दा किया, बेहतरीन किया। तमाम हाईटेक तरीकों से खुदाई की कोशिश की गई, जो जो मुमकिन था हर उपाय अपनाया गया, उस पर काम किया गया। लेकिन पहाड़ों की एक अपनी दुनिया होती है। जब मलबों में ड्रिलिंग के समय सरिया, बड़े पत्थर, स्टील की पाइपों ने ज़्यादा रुकावट डाली तो मशीन से ड्रिलिंग रोकनी पड़ी। अलबत्ता सिलक्यारा साइड से जो हॉरिजॉन्टल खुदाई चल रही थी उस तरफ अगर मशीन की ब्लेड टूट गई और फंस भी गई। जब 27 तारीख को सुबह फंसा हुआ हिस्सा बाहर निकला तब रैट माइनस ने मोर्चा संभाला। पतली और संकरी जगहों में घुस करके और चूहे की तरह बिल खोदने में माहिर इन रैट माइनस ने वो कमाल कर दिखाया जिसकी आस देश ने उनसे लगाई। सिलक्यारा छोर से 800 मिलीमीटर के पाइप में, यानी कि लगभग 1 मीटर से 20 सेंटीमीटर कम दायरे की पाइप के भीतर रैट माइनस घुसते थे। 12 के टीम दो अंदर जाते थे, उसके बाद वहां जाकर के हथौड़ी से, छेनी से वो मलबा काटते थे और फिर उसको बाहर किया जाता था एक ट्रॉली के जरिए। ये 41 जानों को इन लोगों ने अपने इसी कौशल से और साहस के जरिए बचाया। दो लोगों की टीम पाइप में घुसना, छेनी हथौड़ी से मलबा काटना, फिर ट्रॉली में डालना, फिर ट्रॉली को बाहर निकालना, और यह सिलसिला लगातार चलता रहा। और लगभग 12 से 13 मीटर जो मलबा जो मशीन से नहीं कट रहा था उसको काट करके और पाइप को वहां तक भेजने में इन लोगों ने कामयाबी हासिल की। जब जो थक जाते थे तो दो अंदर जाते थे। माइनस के साहस की दाद आपको देनी पड़ेगी। उनके हुनर और तजुर्बे ने इतिहास रचा जैसा पहले कभी नहीं हुआ। वैसे तो रैट होल माइनिंग बहुत खतरनाक मानी जाती है, क्योंकि जैसे जैसे रैट होल माइनस खोदते हुए आगे बढ़ते हैं मिट्टी धंसती चली जाती है और खदानों में यह पहले काम होता था उस पर रोक लगा दी गई। रैट माइनिंग मना है, इलीगल है। लेकिन यहाँ राहत की बात यह थी कि अगर मशीन से ड्रिलिंग करते हुए साथ साथ 800 मीटर मिलीमीटर की जो पाइप आगे डाली जा रही है, इसलिए मलबे का सारा दबाव पाइप के ऊपर था और उसके भीतर रैट माइनस थे, वो सुरक्षित थे और वो जैसे ही जगह काट करके खाली करते थे वो पाइप और पुश कर दी जाती थी मशीन से। यह जो सुरंग थी, यह सुरंग वहाँ बौखनाग मंदिर हुआ करता था, उस मंदिर को तोड़ करके बनाई गई थी। लोगों ने कहा था कि मंदिर की जगह पर एक और मंदिर बना दिया जाए, लेकिन वो मंदिर बना नहीं। जब यह संकट बढ़ा और संकट टलने का नाम नहीं ले रहा था तो सुरंग के पास ही एक छोटा सा मंदिर बौखनाग का बनाया गया। उस मंदिर में जाकर के मुख्यमंत्री ने और ऑस्ट्रेलिया से जो आए हुए tunnel एक्सपर्ट थे उन्होंने, आर्नोल्ड रिक्स, दोनों ने पूजा की और वहाँ मुख्यमंत्री ने मंदिर बनाने का ऐलान भी किया। हिंदुस्तान अपने शौर्य पराक्रम पर भरोसा तो करता ही है, लेकिन जो उसकी धार्मिक आध्यात्मिक शक्ति है उस पर भी उसको उम्मीद रहती है किसी संकट से बाहर निकलने की। और इस संकट से बाहर निकलने में सारे हिंदुस्तान की ताकत तो है ही, लेकिन बौखनाग का भी आशीर्वाद रहा, यह भी हिंदुस्तान मानता है।
वो आधा हिस्सा जिसके बगैर सच पूरा नहीं होता, वो है अर्ध सत्य।